ज्येष्ठ मास की अमावस्या को vat savitri vrat मनाया जाता है। इस साल दो हज़ार चौबीस में ये पर्व छह जून को मनाया जाएगा। हिंदू पंचांग के अनुसार प्रतिवर्ष ज्येष्ठ मास की अमावस्या को शनि जयंती भी मनाई जाती है। इस दिन शनि देव की विशेष रूप से पूजा अर्चना करी जाती है। तो दोस्तों चलिए जानते हैं कि वट सावित्री अमावस्या अर्थात वट सावित्री व्रत के दिन हम कौन से ऐसे उपाय करें जिनसे कि हमें लाभ हो। अगर आप बहुत लंबे समय से आर्थिक परेशानियों से गुजर रहे हैं तो ऐसे में आपको शनि जयंती या vat savitri vrat वाले दिन किसी सुनसान जगह पर एक गड्ढा खोदना है, फिर उसमें काला सूरमा डाल करके उस गड्ढे को बंद कर दें। ऐसा करने से उस व्यक्ति की आर्थिक परेशानियां दूर होंगी, साथ ही धन के योग भी बनेंगे। दोस्तों सुख समृद्धि की कामना रखने वाले लोगों को vat savitri vrat वाले दिन सुबह सुबह पीपल के पेड़ पर मीठा दूध चढ़ाना चाहिए। इसके बाद पीपल के वृक्ष की परिक्रमा करते हुए शनि मंत्र ओम श शनिश्चरे नमः का जाप करना है। ऐसा करने से शनि देव की कृपा प्राप्त होगी और धन प्राप्ति के मार्ग सुगम होंगे। अगर आपके घर में पारिवारिक कलह रहती है तो उससे छुटकारा पाने के लिए प्रतिदिन बरगद के पेड़ के नीचे घी का दीपक जलाएं और भगवान विष्णु का ध्यान करते हुए उनकी आराधना करें। ऐसा करने से जल्दी ही पारिवारिक झगड़े और कलह खत्म हो जाएंगी। अगर आप लंबे समय से बीमार हैं या आपके घर में कोई व्यक्ति लंबे समय से बीमार चल रहा है और उसकी बीमारी का पता भी नहीं चल पा रहा है, तो ऐसे में अमावस्या की रात को सोते समय बरगद की जड़ मरीज के सिरहाने तकिए के नीचे रख देना चाहिए। ऐसा करने से उस व्यक्ति को जल्दी ही स्वास्थ्य लाभ होगा। अगर अपने भाग्य की उन्नति आप चाहते हैं तो इस दिन पानी वाले ग्यारह नारियल लें। इसके साथ ही काला तिल चार सौ ग्राम और सफ़ेद तिल चार सौ ग्राम लें। आठ मुट्ठी कोयला, आठ मुट्ठी जौ और आठ मुट्ठी काले चने, साथ ही नौ कीले काले रंग की ले लें और इन सबको एक काले रंग के नए कपड़े में बांध करके संध्या के पहले शुद्ध जल वाली नदी में अपने ऊपर से वार करके शनि देव की प्रार्थना करते हुए पूर्व की ओर मुख रखते हुए बहा दें। ऐसा करने से आपका भाग्य जल्दी ही उदय हो जाएगा। इस दिन हनुमान चालीसा का पाठ करते हुए प्रत्येक चौपाई पर एक बार आपको बरगद के पेड़ की परिक्रमा करते हुए हनुमान चालीसा का पाठ करना है। ऐसा करने से भगवान हनुमान आपकी सभी कष्टों से रक्षा करेंगे। अगर आप चाहते हैं कि आपकी पति की नौकरी में तरक्की हो या उनकी नौकरी नहीं लग रही है तो नौकरी लग जाए, इसके लिए आपको vat savitri vrat की जब पूजा कर रही हो तो उस समय पूरे सोलह श्रृंगार की सामग्री को चढ़ाएं और उसके बाद दिन भर उस सामग्री को पेड़ पे चढ़ी रहने दें और शाम के समय वो सब सामग्री किसी जरूरतमंद सुहागिन स्त्री को वो सामान दान कर दें। ऐसा करने से आपके पति की नौकरी शीघ्र ही लग जाएगी या उनमें उन्नति नहीं हो रही है तो उन्नति मिलेगी। इस दिन महिलाओं को वट वृक्ष की जड़ में दूध अर्पित करना चाहिए और आशीर्वाद के रूप में वट वृक्ष के पत्ते को अपने सर पर लगाएं। ऐसा करने से महिलाओं के सौभाग्य में वृद्धि होगी। दोस्तों, वट सावित्री के दिन ही शनि जयंती भी होती है। इसके चलते पुरुषों को भी इस दिन पीपल के पेड़ की कम से कम एक सौ आठ बार परिक्रमा करनी चाहिए। इससे शनि भगवान की कृपा प्राप्त होगी। वहीं महिलाएं एक सौ आठ बार बरगद के पेड़ की परिक्रमा करें। इसके साथ साथ पीले रंग का कच्चा सूत लपेटें। ऐसा करने से सौभाग्य में वृद्धि होगी। दोस्तों, धार्मिक ग्रंथों के अनुसार vat savitri vrat और शनि जयंती के अवसर पर ढाई किलो काले चने का दान करें। इतना अगर संभव ना हो तो सवा किलो काले चने का दान अवश्य करें। इसके अलावा vat savitri vrat के दिन सूने स्थान पर यानी सुनसान स्थान पर या किसी मंदिर के पास जाकर पीपल का पौधा रोपें, अर्थात पीपल का पौधा लगाएं। इस उपाय को करने से मनुष्यों को कर्म फलदाता शनि अवश्य कृपा प्रदान करते हैं। धन की वृद्धि के लिए vat savitri vrat के दिन किसी भूखे और गरीब व्यक्ति को भोजन कराना चाहिए। इसके लिए उसे बेल के वृक्ष के नीचे बैठाकर खिलाएं, साथ में भोजन में खीर अवश्य खिलाएं। शिव पुराण में इस उपाय से धन समृद्धि और दीर्घायु की प्राप्ति को लेकर वर्णन किया गया है। vat savitri vrat के दिन महामृत्युंजय मंत्र का सवा लाख जप और हवन करना चाहिए। ऐसा करने वाले व्यक्ति को शनि दोष से मुक्ति मिलती है और उसे लंबी आयु प्राप्त होती है। इसके साथ ही कुछ ऐसे कार्य हैं जो महिलाओं को इस दिन भूल से भी नहीं करने चाहिए, जैसे कि vat savitri vrat के दिन सुहागिनों को सफ़ेद, काले और नीले रंग के कपड़े नहीं पहनने चाहिए। ये रंग शुभ कार्यों के समय वर्जित माने गए हैं। इसके अलावा ये नकारात्मकता का भी प्रतीक है। इस दिन इन रंगों से हमें दूरी बनाकर रखनी चाहिए। शादी के बाद पहली बार अगर vat savitri vrat कर रही हैं तो ससुराल नहीं बल्कि मायके में करें। इसके लिए सामग्री भी मायके से ही होनी चाहिए। vat savitri vrat के दिन वृक्ष को सूत लपेटा जाता है और उनकी परिक्रमा करी जाती है। परिक्रमा के समय दूसरों को पैर ना लगाएं, इस बात का विशेष ध्यान रखें, वरना आपका व्रत खंडित हो जाएगा। व्रत सावित्री व्रत के दिन गलती से भी व्रती महिलाओं को बरगद के पेड़ की टहनी नहीं तोड़नी चाहिए।
vat savitri vrat के दिन कथा अवश्य सुने। इस दिन कथा को अधूरा भी नहीं छोड़ना चाहिए और न ही कथा के बीच से अपने स्थान से उठें। इस दिन ना तो देर तक सोना चाहिए और ना ही बुरे विचार मन में लाएं। इस दिन भूल से भी क्रोध भी ना करें। घर में किसी ने vat savitri vrat रखा है तो घर के दूसरे व्यक्तियों को भी तामसिक खाद्य पदार्थों, भोजन आदि से परहेज करना चाहिए। तो दोस्तों, ये थी जानकारी वट सावित्री व्रत के विषय में। आपको आने वाले वट सावित्री व्रत की हार्दिक शुभकामनाएं। जानकारी अगर अच्छी लगी हो तो लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। और हाँ, अगर चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ ही अपने विचार हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताइएगा। भगवान भोलेनाथ की कृपा आप सब पर बनी रहे। तो मिलते हैं अगली नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।